सावधान रहो, फारिसियों के खमीर और हेरोद के खमीर से बचते रहो। संत मार्कुस का सुसमाचार अध्याय आठ, पद संख्या पंद्रह। आप सबों को जय यीशु। ख्रीस्त में मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज का पहले पाठ में उत्पत्ति ग्रंथ में ईश्वर कहते हैं, मैं उस मानव जाति को जिसकी मैंने सृष्टि की है पृथ्वी पर से मिटा दूँगा और मनुष्यों के साथ साथ पशुओं, रेंगने वाले जीव जंतुओं और आकाश के पक्षियों को भी, क्योंकि मुझे खेद है कि मैंने उनको बनाया है। क्यों प्रभु उदास थे? क्यों प्रभु दुखित थे? नाराज क्यों दिख रहे हैं आज का पाठ में? कारण यही है, प्रभु के वचनों पर लोग नहीं चले, प्रभु के जो शब्द थे उनको अनदेखा किया, मानव जाति दुष्टता में बढ़ गए थे, बुरे विचार कर रहे थे, बुरी प्रवृत्तियाँ उत्पन्न कर रहे थे। प्रभु को बहुत दुख होता है और इसलिए वह कहते हैं, मैं मानव जाति को मैंने मेरे हाथों से बनाया है, नष्ट करूँगा। शायद उसी के बारे में प्रभु यीशु भी आज का सुसमाचार में हम लोगों को चेतावनी देते हैं, फारिसी और हेरोद के खमीर से बचते रहो, यानी उनके जाल में ना फंसना, बुराई से आपको वंचित करेंगे, वो गलत रास्ता दिखाएँगे, वो गलत कार्यों को करने के लिए उत्प्रेरित करेंगे। इन सबसे प्रभु कहते हैं बचते रहो और अपने शिष्यों को उन पर विश्वास करने के लिए आह्वान करते हैं। मेरे प्यारे भाई और बहनों, क्या आज भी हमारे समाज में फारिसी लोग, हेरोद लोग कितने हैं? किस प्रकार से उनको हम पहचानते हैं? कैसे उनसे बच सकते हैं? क्या प्रभु आज हमारे इस पृथ्वी को देखकर, हम लोगों के कार्यों को देखकर नाराज या खुश होंगे? मानव जाति से प्रभु कितने खुश हैं? मेरा विचार क्या है?
मैं कितना प्रभु में उन्मुख होता हूं, प्रार्थना कितना करता हूं, मिस्सा बलिदान में इतवार के दिन भाग लेने से क्यों हिचकिचाता हूं? ये प्रश्न मेरे जहन में दुख पहुंचाता है। क्या आपको दुखित करता है? प्रभु को मैं किस प्रकार खुश कर सकता हूं? आइए हम फारिसी ना बने, हम हेरोद ना बने, दूसरों को गलत रास्ता ना दिखाएं, दूसरों को प्रभु के पास लाने वाले साधन बने। आमीन।